अमिताप बच्चन टर्मिनेट्स कमला पसंद कॉंट्रैक्ट पान मसाला, गुटका, टुबैको इट कंटेंज अरिकानट, निकोटिन, स्लेक लाइंग और 28 प्लेस कार्सिनोजिन्स और मैनी अधर तिंग्स 1.35 मिलियन पीपल डाई एवरी एर इन इंडिया ठीक है जी? ये पान मसाला, गुटका और बहुत सारी चीजें हैं जो इसमें खतरनाक होती हैं पान मसाले में गुटकें के अंदर जिसको खाने से हमारे को कैंसर हो सकता है और जो नाम हमने बताया अमिताब बच्चन उन्होंने टर्मिनेट कर दिया कमला पसंद का अड़र्टीसमेंट ऐसा क्यों हुआ कमला पसंद का अड़र्टीसमेंट उन्होंने टर्मिनेट कर दिया अमिताब बच्चन कौन है? अक्टर है अमिताब बच्चन मिजाईल बनाते हैं क्या क्या करते हैं acting करते हैं ना movies में engineer तो नहीं है ना okay तो वो acting करते हैं और हम खुश होते हैं उनकी movie देखकर right तो अगर अमिताब बच्चन कुछ कहेंगे कि आप ये खा लो तो आप खा लेंगे no sir right बट ऐसा नहीं होता हम influence होते हैं कुछ देखकर कि अगर advertisement में मिताब बच्चन को क्यों लिया जाता है क्योंकि वो बहुत known face हैं लोग उनके followers हैं ऐसे ही शारुक खान के ऐसे ही अजय देवगन के followers होते हैं तो जब followers होते हैं तो जो वो करते हैं हमको भी ऐसा महसूस होता है होता न इस पर्ष कभी ऐसा हुआ है आपके साथ में क्या हुआ है बताओ very good very good yes तर्मिनेट मतलब रद कर दिया तोड़ दिया नाता वो तर्मिनेशन हुआ yes yes कृष्णा आप कभी इंफ्लूएंस होएं किसी एक्टर की वज़े से yes sir of course कि जब एक इंस्पारिंग मूवी देखते हैं हम हर एक आप्टर से हम की बाज़ाफिक से स्पारिंग मूवी देखके आप भी लकड़ी उठाके वैसी एक्टिंग करते हैं yes आप बोलो बिटा हां जी contains contains मतलब वो उसके उसमें होता है उस पाउच के अंदर जो पान मसाला होता है उसमें ये सब चीजे मिली हुई होती है right okay so आप लोगों ने मैगी खाई है yes sir किस किस ने खाई है मैगी को पहली बार आपको किस ने बताया था sir TV कहां देखा था TV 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 पे आड में देखा था आपके मम्मी या पापा ने तो लाके पहली बार gift में तो नहीं दी थी मेगी no sir नहीं दी थी no sir मैगी आपको किस ने दिया था TV ने दिया था right so TV के आड में प्रमोशन करने के लिए ऐसे फिल्म के कलाकारों को हमारे साथ में लिया जाता है ताकि हम सब influence होके वो काम करने लगे वो चीज खाने लगे और उसको खाने की वज़े से क्या होता है हमारे को नुकसान भी हो जाता है तो ऐसे बहुत सारी चीजे हैं जिसको खाने से हमें नुकसान है ऐसे टीवी के advertisement को हमें ignore करना चाहिए हमको ये नहीं सोचना चाहिए कि वो अमिताब बच्चन है कि वो शारुक खान है कि वो हजय देवगन है कि उनकी वज़े से हम भी influence होके वो काम करने लगें क्यूंकि वो एक कलाकार है उनकी limitation वहीं तक है वो space science के engineer नहीं है वो एक सिर्फ कलाकार है तो उनकी बातों से हमें influence होना नहीं चाहिए अपनी सोच से हमें आगे बढ़ना चाहिए तो ये जो पान मसाला है इससे कितने हिंदुस्तान में लोग मारे जाते हैं तुबैकों खाने से ये होता है 13 लाख लोग 13 लाख लाइफ हमारे हिंदुस्तान से लोग बिचारे जी नहीं पाते और वो कभी स्कूल में जाते हैं आपकी तरह पढ़ने के लिए आपको पहली बार मालूम है तुबैकों खाना या सिगरेट पीना कौन सिखाता है तीवी नहीं सिखाता है सबसे पहले साने दे जैन को जोरदार तालियां वेरी गुड़